दोस्तों, आज की वीडियो में एक ऐसी स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर करने वाला हूं जिसने तीन महीने के अंदर 500 परसेंट का रिटर्न दिया है और option buying की दोस्तों ये स्ट्रेटेजी है। सिर्फ तीन महीना और 500 परसेंट का रिटर्न। अगर मैं इसका बैक टेस्ट आपके साथ शेयर करूं तो बैक टेस्ट देखिए, यहाँ पर देखिए ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट लगा हुआ है। नंबर ऑफ टोटल ट्रेड्स है 198, 198 ट्रेड्स लिए गए थे, 44 ट्रेड ही विन हुए, 154 ट्रेड लॉस के अंदर गए हैं, लेकिन उसके बावजूद हम प्रॉफिटेबल है, 500 परसेंट का रिटर्न है। मैक्स गेन सिंगल ट्रेड में मैक्स गेन हुआ है चौदह हज़ार का और मैक्स लॉस एक सिंगल ट्रेड में हुआ है तेईस सौ का, लगभग चौबीस सौ मान लीजिए, दो हज़ार चार सौ। और एवरेज गेन विनिंग है दो हज़ार इक्कीस सौ के आसपास है मान लीजिए, और एवरेज लॉस है चार सौ पच्चीस रुपये। तो ये है दोस्तों कुल मिलाकर के इसका बैक टेस्ट। तो चलिए आपको दिखाते हैं और समझाते हैं क्या स्ट्रेटेजी है और कैसे काम करती है। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है अनमोल मित्तल। तो स्ट्रैटेजी बहुत सिंपल है जो इसके अंदर यूज़ की है। स्ट्रैटेजी क्या है और बिल्कुल प्रॉपर बैक टेस्ट किया है। मैं आपको अभी एक्सेल शीट दिखाऊंगा, एक्सेल शीट देखिएगा, आप चाहेंगे तो मैं उसको शेयर कर दूंगा। स्ट्रैटेजी बहुत सिंपल है। हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, हमने यहाँ पर लिए मूविंग एवरेज, ठीक है, और हम क्या कह रहे हैं कि इंट्राडे की स्ट्रैटेजी है, अगर मार्केट मूविंग एवरेज के नीचे है, क्लोज अगर मार्केट का मूविंग एवरेज के नीचे है, मार्केट यहाँ ट्रेड कर रही है, मूविंग एवरेज ऊपर चल रही है, तो बेसिकली दोस्तों हम इसको क्या कहते हैं कि मार्केट डाउन है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप ऑप्शन बाय इसलिए कर रहे हैं क्योंकि options के अंदर क्या होता है, लिमिटेड रिस्क होता है। लिमिटेड क्या भाई, वो कॉन्ट्रैक्ट जीरो हो जाएगा। तो हम अगर उसको सोच के चल रहे हैं तो हमने क्या करा, यहाँ पर एक कैंडल ली, ठीक है, अगर वो उसके नीचे चल रही है, जब भी ऐसी कोई कंडीशन मैच हो रही है इंट्राडे में, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, तो हम क्या करेंगे, उस ऑप्शन को बाय कर लेंगे, ठीक है। और उस ऑप्शन को बाय करने के बाद हम यहाँ पर लगाएंगे एक एसएल, एक एसएल लगेगा यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट का, और एक टारगेट दोस्तों यहाँ पर लगेगा फोर हंड्रेड परसेंट का। फोर हंड्रेड परसेंट का टारगेट इसलिए क्योंकि मार्केट में हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि कई बार options बहुत ज़्यादा भाग जाते हैं, और आपने ये भी देखा होगा कि आ, वो दस दस गुना भी हमने होते हुए देखे हैं। तो हमने चार गुना का लगा लिया कि वो चार गुना हो जाएगा तो टारगेट हो जाएगा, अदरवाइज बाय करने के बाद जो टारगेट या लॉस मिलेगा मतलब तीन पंद्रह तक वो एग्जिट कर देंगे। ये दोस्तों स्ट्रेटेजी है। तो स्टॉप लॉस है बहुत ही मिनिमल, यहाँ देखिए सिर्फ बीस परसेंट का टारगेट बहुत बड़ा है, मार्केट अगर मूवमेंट देगा तो आपको पैसा बनेगा। तो कितने ऐसे लोग हैं जो इस स्ट्रेटेजी को आप सही मान रहे हैं कि रियलिटी में ये ऐसा कुछ कर रहा है। अगर मैं आपको एक्सेल शीट दिखाऊं तो एक्सेल शीट देखिएगा, आपको पता लगेगा। यहाँ पर दोस्तों बैक टेस्ट की पूरी एक्सेल शीट है जहां पर दिखाया गया है कि कहां पर आपने बाय करा, कहां आपने सेल करा। जैसे कि आप देखिए प्राइस यहाँ पर दिख रहे हैं आपको, साथ में लॉसेस दिख रहे हैं, मतलब पूरा जो आपका पोर्टफोलियो है उसमें क्या प्रॉफिट एंड क्या लॉस। तो यहाँ देखिए नौ हज़ार, सात हज़ार, साथ में देखिए धीरे धीरे आपके प्रॉफिट्स कम हो गए, फिर वापस माइनस में आ गए, फिर आप देखिए धीरे धीरे आप प्लस में चले गए, ठीक है, दस हज़ार के आसपास प्रॉफिट आपका पहुंच गया था। फिर देखिए थोड़ा माइनस में आ गए थे, फिर देखिए प्लस में आ गए, और धीरे धीरे देखिए अठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार, और ये एक लॉट के ऊपर ही देखिए लास्ट में बाईस हज़ार का आपको यह प्रॉफिट दिख रहा है। तो धीरे धीरे करके आपने देखा कि मार्केट के अंदर पैसा बना, कभी लॉस में गए कभी प्रॉफिट में आए, और धीरे धीरे करके हम बाईस हज़ार के आसपास पहुंचे। और अगर हम एक लॉट के एक लॉट का जो खर्चा था एट द मनी का, अगर उसके हिसाब से कैलकुलेट करें तो ये 500 परसेंट का रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन रियलिटी है क्या रियलिटी में हो सकता है? चलिए एक बार जानते हैं। आप दोस्तों रियलिटी जानते हैं कि रियलिटी है क्या। जितने भी लोग इस तरीके का थंबनेल पढ़ करके इस वीडियो के अंदर आए कि तीन महीने के अंदर 500 परसेंट का रिटर्न हमें भी कमाना है, हमें भी बनाना है, रियलिटी एग्जैक्टली है क्या? बेशक जो आपने बैक टेस्ट का रिजल्ट देखा वो बैक टेस्ट का रिजल्ट बिल्कुल ठीक था, उसमें कोई कमी नहीं थी। अगर आप सेम स्ट्रेटेजी को बैक टेस्ट करेंगे जो मैंने आपको बताई आज से लेकर के पिछले तीन महीने तक का, तो आपको 500 परसेंट का रिटर्न देखने को मिलेगा। लेकिन अगर उससे पिछले तीन महीने का निकालते तो क्या है, क्या रिजल्ट आएगा? तो उसके अंदर दोस्तों हमें हुआ छह हजार दो सौ सत्तर रुपए का नुकसान, और उससे तीन महीने पीछे लेकर जाऊं तो वहां हमें दिख रहा है पांच हजार नब्बे रुपए का नुकसान। अब आप कहेंगे चलिए कोई बात नहीं भाई, इन दोनों ने कॉम्पनसेट कर लिया आपस में, भाई नो प्रॉफिट नो लॉस, वहां बाईस हजार रुपए कमाए थे, प्रॉफिट में तो अभी भी है, ये भी थिंकिंग है। लेकिन रियलिटी में दोस्तों अभी भी प्रॉफिट में नहीं हो। रियलिटी क्या है? रियलिटी देखिए यहाँ पर एक क्वार्टर के अंदर 200 ट्रेड्स मिल रहे हैं, ये देखिए 202 ट्रेड्स, 234 ट्रेड्स, और अभी आपने देखा था 200 ट्रेड हमने जो 500 परसेंट वाला जो था बैक टेस्ट उसमें भी होंगे 200 ट्रेड के आसपास, तो 600 ट्रेड्स हो गए। अगर इन 600 ट्रेड्स को अगर हम मल्टीप्लाई कर दें 50 से, क्योंकि 20 रुपये तो ब्रोकरेज खरीदने का और बेचने का ही लग जाता है, चार पाँच रुपये गवर्नमेंट के टैक्सेस वगैरह लग जाते हैं, तो पचास रुपये अगर एक ट्रेड को लेने और बेचने का लग रहा है तो इन 600 ट्रेड को मल्टीप्लाई बाई 50 कर दूं तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास फिगर क्या आ जाती है, अगर आप फिगर देखेंगे तो ये आ जाती है तीस हजार रुपये। तो तीस हजार रुपये तो दोस्तों कॉस्टिंग ही लग गया नौ महीने के अंदर, तो बचाया क्या? कुछ नहीं, ऑल ओवर आप गए लॉस में। तो यही दोस्तों होता है, आप मार्केट में क्या कर रहे हैं कि बेमतलब की कुछ भी स्ट्रेटजीज देखते हैं जिसमें अनरियलिस्टिक रिटर्न्स का वादा किया जा रहा है या बताया जा रहा है कि ये फलाना फलाना स्ट्रेटजी है, इतने दिनों में इतना प्रॉफिट, इतने दिनों में इतना प्रॉफिट। ऐसे स्ट्रेटजी को कभी कैलकुलेट नहीं किया जाता, ये रियलिटी नहीं है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं जिन्होंने बाजार के अंदर कुछ करा है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ लोग देखते हैं जिन्होंने बाजार में रियलिटी में पैसा कमाया है, जैसे कि देखिए जिम सीमंस करके है जिन्होंने 66% ईयरली का निकाला है रिटर्न, ठीक है। वॉरेन बफेट साहब हम सभी जानते हैं, सबने नाम सुना है, 20% ईयरली का सी ए जी आर है, यानी कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ रेट। और अगर हम पीटर लिंच साहब को देखें तो 29% का जो हमारे पास डाटा है उस हिसाब से ये आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं 500% रिटर्न की, या हम बात कर रहे हैं एक महीने में पैसा दो गुना हो रहा है, हम यहाँ बात कर रहे हैं एक हफ्ते में पैसा दो गुना हो रहा है। क्या ये रियलिटी है? ये दोस्तों रियलिटी नहीं है, ऐसा नहीं हो रहा है। अगर ऐसा हो रहा होता तो आप मुझे एक सिंपल से क्वेश्चन का आंसर दीजिए, रिलायंस इंडस्ट्री हम सभी जानते हैं, ठीक है, सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज उनके पास है। उस कंपनी का जब रिजल्ट आता है तो हमें देखने को मिलता है कि वो 19 परसेंट बीस परसेंट की सी से ग्रोथ कर रही है। तो अगर बाजार के अंदर, मार्केट के अंदर ऐसा कोई फॉर्मूला होता जिसके अंदर हम ये बात करें 500 परसेंट का रिटर्न, तो क्या मुकेश अंबानी साहब अपनी इंडस्ट्रीज बंद करके सबको सारा पैसा स्टॉक मार्केट में नहीं लगा सकते? क्या उनके पास रिसोर्सेज कम है? तो ये दोस्तों पॉसिबल नहीं है। तो हम इस तरीके के रिटर्न्स वाली वीडियो को देख करके भ्रमित नहीं होना है आपको, आप रियलिस्टिक रिटर्न पर जाइए। चलिए हम एक टारगेट बना लेते हैं, जैसे कि चलिए हमने मैक्सिमाइज टारगेट रख लिया अपना जिम सीमेंस साहब का कि चलिए हम, इन्होंने 66 परसेंट ईयरली में करा था तो एटलीस्ट हम 66 परसेंट ईयरली की तो बारे में सोच ही सकते हैं, ठीक है ना, यहाँ तक तो पहुंचने के लिए सोच सकते हैं। या इनको नहीं तो पीटर लिंच साहब के बारे में सोच सकते हैं, भाई 29 परसेंट ईयरली इन्होंने भी अचीव करा था, तो यहाँ तक तो सोच सकते हैं। तो ये दोस्तों रियलिस्टिक टारगेट है कि किसी ने अचीव करा है, ठीक है ना। हालांकि पीटर लिंच साहब ने जब रिटर्न बनाए थे या जिम सीमेंस साहब ने जब रिटर्न बनाए थे, उस समय की मार्केट कंडीशंस, उस समय के मार्केट रिसोर्सेज बहुत अलग हुआ करते थे। अगर आज से 10, 15, 20 साल पहले भी आप इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर देखेंगे ना, तो स्टॉक कई बार सर्किट में ही खुला करते थे ऊपर, तो इतना टाइम ही नहीं होता था लोगों को, तो वॉलेटिलिटी ज़्यादा थी तो रिटर्न भी ज़्यादा थे। लेकिन अगर हम अनरियलिस्टिक रिटर्न्स के बारे में बात करेंगे 500 परसेंट का रिटर्न, तो उसमें रिस्क भी उतने ही ज़्यादा होते हैं और मार्केट में इस तरीके के रिटर्न्स अचीव करना एक तरीके से इम्पॉसिबल वाला काम है कि आप इसको कंसिस्टेंट रिटर्न को अचीव कर सके। एक क्वार्टर में आपको ज़रूर आ सकता है, एक हफ्ते में हो सकता है आपका पैसा डबल हो जाए, लेकिन ये मेंटेन नहीं होगा। किसी भी स्ट्रैटेजी को विश्वास तभी करिए जब कुछ सालों का उसका बैक टेस्ट हो। कोई आपको कुछ बता रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, खुद एक बार बैक टेस्ट कर लो, कुछ सालों का चेक करो कि क्या रहा, तब जाकर के मानो दोस्तों कि ये रियलिस्टिक रिटर्न है। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर। जब भी आप इस तरीके की यूट्यूब के ऊपर कोई वीडियोस देखते हैं कि इतना रिटर्न इतना रिटर्न, भाई कुछ सालों का होना चाहिए जिसके अंदर ब्रोकरेजेस भी ऐड कर लो, जिसके अंदर थोड़े से स्लिपेजेस भी ऐड कर लो। कई बार ब्रोकर के सिस्टम भी बंद हो जाते हैं, उसमें भी कई बार नुकसान या बेनिफिट जो भी है वो हो जाता है, एक्सचेंज के सिस्टम भी बंद हो जाते हैं। तो इन सभी चीज़ों को दोस्तों कंसीडर करना पड़ता है, तब जाकर के आप रियलिस्टिक रिटर्न निकालते हैं। और मेरी आपसे पता है क्या एडवाइस है, मेरी आपसे एक छोटी सी एडवाइस है, रिटर्न ना दो परसेंट महीने का टारगेट लेके चलो कि दो परसेंट निकालना है। दो परसेंट अगर निकालना आ गया तो वो मोर देन इनफ रिटर्न है चौबीस परसेंट का। प्लस अगर आप options वगैरह करते हो जिसके अंदर हम कोलेट्रल मार्जिन लेकर के काम कर सकते हैं ऑप्शन सेलिंग में, तो उसके अंदर छः परसेंट का हमें और मिल जाएगा प्लेजिंग के अंदर, लिक्विड बीज में अगर आपने कर दिया तो वो तीस परसेंट के आसपास हो जाए, तो वो मेरे हिसाब से एक स्मार्ट रिटर्न है, बहुत अच्छा रिटर्न है। और आप इस रिटर्न के टारगेट की तरफ चलो कि भैया तीस परसेंट निकालना है मुझे ऑल ओवर, तो भी आप एक रिलायबल रिटर्न की तरफ जा रहे हो, अदरवाइज आपको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। बाकी दोस्तों यही था इस वीडियो के अंदर, एक अवेयरनेस वीडियो थी जिसके अंदर आपको ये बताया गया कि अनरियलिस्टिक रिटर्न की तरफ मत भागिए, इस तरीके की वीडियोस भ्रमित करती है आपको और ये अचीव होना एक तरीके से इम्पॉसिबल सा काम है। कोई कर ले तो बहुत अच्छी बात है, मैं भी उससे सीखना चाहूंगा, कोई 500 परसेंट का रिटर्न मुझे बना के दिखा दे या हफ्ते दो हफ्ते में पैसा डबल करके दिखा दे और कंसिस्टेंट कर ले। और अगर कोई ये काम कंसिस्टेंट कर भी रहा है ना तो उसकी कंपाउंडिंग देखना, कंपाउंडिंग कहाँ जाएगी, मतलब दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन जाएगा, वॉरेन बफेट वगैरह सबको पीछे छोड़ देगा अगर कोई ऐसा कर भी रहा है तो। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। एक छोटी सी चीज़ है दोस्तों, अगर आपको इंट्राडे trading के बारे में सीखना है, समझना है, तो हमने एक कोर्स आपके लिए लॉन्च करा है जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना है। तो अगर आपको ये प्राप्त करना है तो उसका बड़ा सिंपल सा टास्क है, वो क्या है कि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, नहीं लगी है तो डिसलाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिएगा जो भी आपका ओपिनियन है वीडियो के बारे में। और अगर आप हमारे subscriber नहीं है तो वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए ही ये स्पेशली कोर्स लॉन्च किया गया है। और इसको प्राप्त करने के लिए गूगल फॉर्म हमने दे दिया डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में, आप उस पर एक बार डिटेल फिल करके भेज देना ताकि हम हफ्ते दस दिन में आपको मेल के थ्रू वो कोर्स प्रोवाइड करा सके। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।